हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स दोस्तों, वीवो और रेडमी की तरफ से। रेडमी का बहुत ज़्यादा पॉपुलर नोट 11 जो आपको मिल जाता है दोस्तों तेरह हज़ार का, और वीवो का T1x जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया वीवो ने दोस्तों बारह हज़ार का, एक हज़ार और कम रेट में। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में से आपको कौन सा खरीदना चाहिए, वीवो का T1x या रेडमी का नोट 11। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। बॉक्स पे ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं। बाकी दोस्तों रेट में तो एक हज़ार का फ़र्क है, और दोस्तों कई बार वैसे ऑनलाइन सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट काफ़ी कम हो जाते हैं, हो सकता है ये दोनों आपको और भी ज़्यादा सस्ते मिल जाए। तो लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों रेडमी के नोट 11 के साथ आपको तेरह हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। एक मिल जाता है दोस्तों कवर सिंपल ट्रांसपेरेंट। इसके बाद मिल जाता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, टाइप सी केबल दी गई है दोस्तों, केबल की जो क्वालिटी है वो आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों ये थर्टी थ्री what का चार्जर है, तो चार्जर आपको फास्ट मिल जाता है तैंतीस वॉट का, चार्जिंग स्पीड आपको अच्छी मिल जाती है इसके अंदर। और दोस्तों डेटा केबल भी बढ़िया है, कवर भी अच्छा है। तो इस चीज़ में दोस्तों रेडमी का नोट 11 काफ़ी अच्छा है। चलिए देखते हैं अगर आप एक हज़ार कम खर्च करते हैं वीवो पे तो T1x के साथ क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले उसी तरीके से यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं दोस्तों। उसके बाद आपको ट्रांसपेरेंट कवर दिया गया है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में, इसके साथ भी फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। टाइप सी केबल दी गई है दोस्तों इसके साथ भी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की, तो इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, लेकिन दोस्तों इसके साथ आपको 18 वॉट का चार्जर दिया गया है, 18 वॉट का। तो चार्जर फास्ट है। बाकी Redmi Note 11 के साथ आपको 33 वॉट का मिल जाता है, 33 वॉट का। और दोस्तों उसका प्राइस भी 1000 ज़्यादा है। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं दोस्तों दोनों के साथ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं रेट के हिसाब से। देखा जाए आपको नोट 11 में एक खूबी ज़्यादा अच्छी दी गई है, चार्जर फास्ट है, बाकी उसकी कीमत भी 1000 ज़्यादा है, तो इस चीज़ में दोनों सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं हम दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको वैसे तो प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है और लुक वाइज दोनों ही बहुत ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन Vivo T1x के अंदर एक चीज़ बहुत बढ़िया है, डिज़ाइन की जो क्वालिटी है दोस्तों इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इस पर स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे। इसके अंदर आपको थोड़ा डिज़ाइन ऐसा लगता है जैसे ग्लास डिज़ाइन है, लेकिन दोस्तों प्लास्टिक के टाइप का है, लेकिन काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में। आप कंप्लीट डिज़ाइन दोस्तों देख सकते हैं। देखने में तो दोस्तों दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, नोट 11 भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन Vivo T1x और ज़्यादा बेटर है दोस्तों डिज़ाइन को लेकर, क्योंकि क्वालिटी डिज़ाइन की ज़्यादा अच्छी दी गई है इसके अंदर। और इसका ब्लू कलर भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है नोट 11 के कलर की तरह। अगर आप इसको साइड से देखेंगे दोस्तों Vivo T1x को, तो आपको पर्पल कलर का इफेक्ट देखने को मिलता है, डार्क ब्लू भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो दोस्तों डिज़ाइन इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मुझे Vivo T1x का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा। आपको किसका पसंद आया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो रेडमी के नोट 11 के अंदर और Vivo T1x के अंदर दोनों में आपको तकरीबन साढ़े छः इंच की डिस्प्ले मिल जाती है। हल्का सा Vivo T1x बड़ा है, लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो वीवो के अंदर दोस्तों आपको मिलती है IPS, और Redmi Note 11 के अंदर आपको AMOLED display दी गई है।
अब डिस्प्ले की क्वालिटी में कितना फ़र्क है दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो दोनों के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी अच्छे लगते हैं चलाने में। वैसे ही आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है कि आपको रेडमी के फ़ोन ज़्यादा अच्छे लगते हैं चलाने में या फिर वीवो के। बाकी दोस्तों एक चीज़ दोनों के अंदर बहुत बढ़िया है, दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। तो दोस्तों चलाने में दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मिल जाते हैं आपको, तो एक्सपीरियंस आपको काफ़ी स्मूथ मिल जाएगा रिफ्रेश रेट ज़्यादा होने की वजह से। तो ये चीज़ आपको वीवो के अंदर भी बढ़िया मिलती है और Redmi Note 11 के अंदर भी। दोनों ही फ़ोन्स इस चीज़ को लेकर काफ़ी अच्छे हैं। अब दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी में कौन सा बढ़िया है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो दोस्तों Redmi Note 11 के अंदर वैसे आपको डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया मिलता है डिस्प्ले का। इसके अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है और Vivo T1x के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन मिलता है। तो डिज़ाइन तो ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों Redmi Note 11 का। इसी के साथ दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है उसके अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है। नोट 11 के अंदर दोस्तों आप डिस्प्ले के कलर्स देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले आपको मिल जाती है, ब्राइटनेस भी काफ़ी बढ़िया है, कलर्स वगैरह भी आपको ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। और दोस्तों 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है वीवो की तरह। इसी के साथ डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो भी आपको और ज़्यादा बेटर मिल जाता है। तो दोस्तों रेट में तो सिर्फ 1000 का फ़र्क है, लेकिन खूबी आपको नोट 11 के अंदर डिस्प्ले को लेकर और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। क्वालिटी सबसे इंपॉर्टेंट है, वो इसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे नोट 11 को सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ, वीवो में सिम की ट्रे ऊपर की तरफ मिलती है। दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं, ये चीज़ दोनों में बढ़िया है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। नोट 11 में हेडफोन जैक आपको ऊपर की तरफ ही मिलता है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर। स्पीड अभी चेक करेंगे, लेकिन दोस्तों नोट 11 में आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं, स्टीरियो स्पीकर्स हैं इसके अंदर, नॉइस कैंसिलेशन माइक भी है, आईआर ब्लास्टर भी मिल जाता है दोस्तों, जिससे टीवी वगैरह आप एसी वगैरह चला सकते हैं। ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है, इसके अंदर ये खूबियाँ ज़्यादा है जो वीवो के अंदर आपको नहीं मिलती। फिंगरप्रिंट स्कैनर की दोस्तों नोट 11 की स्पीड आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और Vivo T1x भी अच्छे से काम कर रहा है, इससे कोई प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलती। तो इस चीज़ को लेकर दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। थोड़ा सा ज़्यादा फास्ट लगा मुझे नोट 11 फिंगरप्रिंट स्कैनर को लेकर। बाकी दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको फोर जी बी रैम दी गई है, sixty four G B internal storage है। तो इस चीज़ को लेकर भी दोस्तों दोनों फ़ोन्स बिल्कुल एक जैसे हैं। इसी के साथ दोस्तों एंड्रॉइड का जो है दोनों ही फ़ोन्स के अंदर 11 वर्जन दिया गया है, लेटेस्ट वर्जन 12 दोनों में से किसी के अंदर भी आपको नहीं मिलता। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एवरेज ही देखने को मिलती है। उम्मीद करते हैं जल्दी अपडेट आ जाए दोनों के अंदर। बाकी दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो भी बिल्कुल सेम है, स्नैपड्रैगन 680। चलिए दोस्तों दोनों फ़ोन्स को रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं किसके अंदर आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया मिलती है, रीस्टार्ट होने में कौन सा फ़ोन ज़्यादा टाइम लगाता है। बात करें दोस्तों इतने बैटरी के बारे में तो दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप दोस्तों नॉर्मल आपको आराम से दोनों में देखने को मिल जाएगा। बैटरी को लेकर नोट 11 भी अच्छा है, वीवो का T1x भी। बाकी नोट 11 के अंदर आपको एक चीज़ ज़्यादा बढ़िया ये मिल जाती है, चार्जर और ज़्यादा फास्ट दिया गया है। इसी के साथ डिस्प्ले की क्वालिटी भी इसकी ज़्यादा बेटर है, तो बैटरी जो है इसके अंदर आपको बैकअप और ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा दोस्तों। थोड़ा ज़्यादा बेटर ही रहेगा वीवो का T1x से Redmi Note 11। Restart test के अंदर दोस्तों अभी तो डिस्प्ले आ चुकी है Redmi Note 11 की पहले, लेकिन एप्लीकेशंस देख लेते हैं किसमें ज़्यादा जल्दी लोड हुई।
तो दोस्तों नोट 11 जो है पहले ऑन हो चुका है। आप कुछ एप्लीकेशंस भी ओपन करके देख लेते हैं। वैसे T1x में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा नोट 11 के कंपैरिजन में। कुछ एप्लीकेशंस ओपन करके देख लेते हैं दोस्तों कैसी स्पीड आपको देखने को मिलती है, कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा फास्ट है। तो मैंने डायलर ओपन किया दोस्तों दोनों फ़ोन्स में एक साथ, और ये जो है लगभग दोनों के अंदर एक साथ ही ओपन हुआ। मैसेजेस ओपन कर लेते हैं, इसकी स्पीड भी आपको दोनों के अंदर नॉर्मल देखने को मिल जाती है। वीवो में थोड़ा सा ज़्यादा फास्ट रहा। गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं, ये Redmi Note 11 में पहले ओपन हुआ। कैमरा ओपन कर लेते हैं तो इसकी स्पीड आपको दोनों के अंदर नॉर्मल देखने को मिल जाती है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो दोस्तों दोनों में आपको मेन कैमरा 50 एमपी दिया गया है, 50 मेगापिक्सल। अब दोस्तों कलर्स वगैरह फोटोज़ के अंदर क्वालिटी तो दोनों के अंदर आपको बढ़िया मिलती है, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी है नोट 11 की ज़्यादा बढ़िया दी गई है, तो कलर्स वगैरह एक्चुअली में इसके अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। तो कैमरे को लेकर दोस्तों वीवो का T1x भी काफ़ी बढ़िया है और नोट 11 भी। बाकी डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया होने की वजह से कलर्स वगैरह इसके डिस्प्ले के अंदर और ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। तो दोस्तों नॉर्मल यूज़ के हिसाब से दोनों फ़ोन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और दोनों के अंदर आपको परफॉर्मेंस को लेकर भी एक जैसे मिल जाते हैं और कैमरे की परफॉर्मेंस भी दोनों के अंदर आपको अच्छी दी गई है। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको ये सारी खूबियाँ कमियाँ मिलती हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको Redmi Note 11 लेना चाहिए या Vivo T1x। देखिए दोस्तों अगर आपको जो है डिज़ाइन ज़्यादा मैटर करता है फ़ोन के अंदर तो तो आप वीवो खरीदिएगा, यही आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। डिज़ाइन की जो क्वालिटी इसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है, इस पर स्क्रैचेस एकदम नहीं आएंगे। Redmi Note 11 पे स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे। क्वालिटी इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं मिलती आपको डिज़ाइन की नोट 11 की जितनी वीवो की अच्छी है। बाकी दोस्तों परफॉर्मेंस को लेकर थोड़ी बहुत गेमिंग आपको करनी है तो दोनों फ़ोन एक जैसे आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। और दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो बैटरी बैकअप मिलता है वो थोड़ा और ज़्यादा बेटर मिल जाता है नोट 11 के अंदर। आप नोट 11 खरीदिएगा। डिस्प्ले की क्वालिटी आपको बढ़िया चाहिए तो भी नोट 11 खरीदिएगा, डिस्प्ले इसके अंदर ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों कैमरा भी इसके अंदर आपको थोड़ा और ज़्यादा बेटर मिल जाता है, बैटरी बैकअप भी ज़्यादा अच्छा मिल जाएगा, चार्जर भी ज़्यादा फास्ट है इसके साथ। तो दोस्तों जो खूबी आपको Vivo T1x के अंदर मिलती है काफ़ी कमाल की हैं, काफ़ी बढ़िया फ़ोन है दोस्तों ये भी। अगर आपको इसकी खूबियाँ पसंद आई तो आप इसको भी खरीद सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए जो है डिस्प्ले की क्वालिटी, बढ़िया कैमरा, इसी के साथ दोस्तों बढ़िया बैटरी, अच्छा चार्जर, ये मैटर करता है, आपको ये चीज़ें बढ़िया चाहिए तो, तो आप नोट 11 ही खरीदिएगा, चाहे ये 1000 महंगा है लेकिन यही आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्वालिटी वाइज इन दोनों में। तो ज़्यादा खूबियाँ होने की वजह से बढ़िया डिस्प्ले, बढ़िया कैमरा, इसी के साथ ज़्यादा अच्छा चार्जर, ये तीन चीज़ें नोट 11 के अंदर ज़्यादा अच्छी हैं, इस वजह से दोस्तों क्वालिटी वाइज थोड़ा यही ज़्यादा बेटर है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको वीवो पे भरोसा है इस वजह से T1x अच्छा लगा या फिर नोट 11, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर। और दोस्तों ऑनलाइन सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट काफ़ी कम हो जाते हैं कई बार, हो सकता है ये दोनों आपको और भी सस्ते मिल जाएँ। तो लेफ्ट साइड पर जो दोस्तों ऑप्शन आ रहा है व्यू प्रोडक्ट्स का, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।